Hello everyone, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक बहुत ही चटपटा नाश्ता जिसे आप सुबह Breakfast के तौर पर भी खा सकते हैं और शाम को Snacks के तौर पर भी इसको बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। और बच्चों के लिए आप इसे जब चाहे तब बनाकर तैयार कर सकते हैं। सबसे ख़ास बात इसकी ये है कि इसको हम बिना तले बनाएंगे, उसके बावजूद भी इसका टेस्ट ऐसा आएगा कि बस बार बार खाते रहने का मन करेगा। और बिना तले अगर ऐसा चटपटा Tasty नाश्ता अगर रोज़ रोज़ खाने को मिल जाए तो मज़ा भी आ जाए और सेहत की बात भी बन जाए। तो फिर चलिए जल्दी से हम ये Tasty चटपटा बिना तले आलू का नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 4 मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं, जिनका छिलका मैंने हटा दिया है। अब ये जो उबले हुए आलू हमने लिए हैं इनको हमें मैश करना है। तो जो फोक होता है उसकी मदद से मैं इसको रफली मैश कर रही हूँ। आप चाहें तो पटेटो मैशर से मैश कर सकते हैं या फिर इसको कद्दूकस कर सकते हैं। कोई भी ग्रेटर की मदद से आप इसको फाइन कद्दूकस करके यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमें इसको बहुत ज़्यादा फाइन भी नहीं करना है। तो इस तरह से इसको मैश कर लेंगे। क्योंकि हम इसको बिना तले बना रहे हैं तो इसमें कोई ऐसी टेंशन वाली बात नहीं है कि इसमें आलू के बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए। मैंने बस इसको थोड़ा सा मैश कर लिया है और अब बस ये तैयार है। तो अब हम इसके अंदर मिलाएंगे कुछ और चीज़ें। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ ये एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। इसमें प्याज डालने से खाते टाइम पर एक अलग ही मीठा सा क्रंच आएगा खाने, तो बहुत अच्छा लगता है इसके साथ, इसके स्वाद के साथ बहुत अच्छे से बैलेंस करता है ये। और ठीक इसी तरह से मैंने छोटे टुकड़ों में काट कर शिमला मिर्च ली है, तकरीबन 1/4 कप। और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 2 टेबल स्पून के करीब ये अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, जिसमें कि 2 हरी मिर्च है और आधे इंच का अदरक है, जिनको कि मैंने क्रश करके लिया है। और थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया डालेंगे। इन चीज़ों के बाद इसके अंदर हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। तकरीबन 1 टीस्पून नमक मैंने डाला है और ये हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ और हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। देखिए, नमक, मिर्च, मसाले ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़े कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। और इन चीज़ों के बाद इसके फ्लेवर को बढ़ाने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ ये oregano, जो कि एक इटालियन हर्ब होता है। आप चाहें तो इसकी जगह पर पिज़्ज़ा सीजनिंग यूज़ कर सकते हैं या फिर गरम मसाला पाउडर भी यूज़ किया जा सकता है। मैंने ये तकरीबन हाफ टी स्पून oregano का यूज़ किया है इसमें। बस एक बार इन चीज़ों को हम उबले हुए मैश किए हुए आलू में मिला लेंगे, ये देखिए इस तरीके से।
फिर इसमें खट्टापन के लिए हम डालेंगे आधे नींबू का रस। तो ये नींबू को मैं इस तरह से निचोड़ कर इसका रस इसमें डाल रही हूँ और इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप ज़रूर से इसको बनाकर खाना एक बार। मिला लेंगे इसको दोबारा से अच्छे से। फिर इसके कलर को और अच्छा करने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ ये 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर। ये चीज़ें आप एक साथ डालकर भी मिला सकते हैं, मैं एक एक करके मिला रही हूँ। तो ये देखिए आप, सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई है। अब इसमें बाइंडिंग के लिए हम यूज़ करेंगे मैदा। तो ये मैंने तकरीबन 1 कप मैदा लिया है और ये हम इसमें एक साथ सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे ताकि एक अंदाज़ा, एक अनुमान लगता जाएगा कि हमें इसमें कितना मैदा डालना है। साथ ही इसमें मैंने ये हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर भी डाला है, क्योंकि मुझे इसे एकदम ही चटपटा बनाना है। तो अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। बस अब मैदा को हम सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए, तो अब ये स्पून से अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएगा, तो अब हम क्या करेंगे कि हाथों से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमें इसे एक सॉफ्ट से नरम से डो की तरह बनाकर तैयार करना है। तो इस तरह से हाथों से इसे मिलाते जाएंगे। साथ ही अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा मैदा और मिलाएं। तो ये देखिए, मिलाते जाएंगे और इसको डो की तरह तैयार करेंगे। तो ये देखिए आप देख पा रहे हैं कि ये डो की तरह तैयार होने लगा है। इसको हमें बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, इसी तरह का ये होना चाहिए। और जो मैंने 1 कप मैदा लिया था उसमें से 3/4 कप यूज़ हो चुका है और 1/4 कप मैदा बच चुका है। तो हमें इसमें सिर्फ इतना ही मैदा यूज़ करना है जितना की ज़रूरत हो। और अब हम इस पर थोड़ा सा लगभग 1 से 2 चम्मच तेल डालेंगे और अच्छे से इसको मसल लेंगे ताकि ये थोड़ा चिकना हो जाए। ये देखिए इस तरह से। तो ये एकदम परफेक्ट हो गया है, काफ़ी स्मूथ है और सॉफ्ट भी है ये। तो इसको अब हम 5 मिनट के लिए रखेंगे और अपने हाथों को साफ़ कर लेंगे। अब इस नाश्ते को और भी चटपटा बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये इस तरह के चीज़ क्यूब का, जो कि है प्रोसेस चीज़। अगर आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं या अपनी पसंद का कोई भी चीज़ यूज़ किया जा सकता है। तो ये 15 रुपये के मिलते हैं आजकल मार्केट में, तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। और इसको हम क्या करेंगे कि छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड कर लेंगे। तो ये देखिए आप, मैंने 3 चीज़ क्यूब का यूज़ किया है और इस तरह से टुकड़ों में इसको कट कर लिया है। अब दोबारा से हम इस आलू के डो की तरफ आते हैं और हाथों पर हल्का सा तेल लगा लेंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगाना है, नहीं तो इसकी बॉल बनाने में काफ़ी परेशानी आएगी। तो ज़रा सा तेल लगा लिया है मैंने हाथों पर और इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसकी एक हम बॉल बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर इसमें जगह बनाते हुए जो चीज़ क्यूब हमने कट करके रखा है उसके एक टुकड़े को रख लेंगे, ये देखिए। और फिर इसे इसको बंद करेंगे और दोबारा से इसकी एक बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो ये देखिए आप, ये हमारी एक बॉल तैयार है। तो इसको अब हम प्लेट में रखेंगे और दोबारा से हाथों पर हल्का सा तेल लगाकर हम एक और बॉल बनाकर तैयार करेंगे। अगर आपको ज़्यादा चीज़ पसंद है तो आप इसके अंदर एक की जगह पर 2 चीज़ के टुकड़े रख सकते हैं। तो ये कुछ बॉल्स मैंने तैयार कर ली है और अब हम इनको 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में रखेंगे, जिससे कि ये थोड़ी सी फर्म हो जाएगी। और उसके बाद हम देखेंगे कि बिना तले इसको कैसे तैयार करना है। तो अब गैस पर मैंने ये एक अप्पम पैन को गर्म होने के लिए रखा है, मीडियम से हल्की कम आंच पर, और इस पर हम इस तरह से तेल को ब्रश कर लेंगे। जब ये गर्म हो जाएगा तब हम इसके एक एक खानों में इस तरह से बनाए हुए बॉल को रखते जाएंगे और इनको हमें अच्छे से सभी तरफ से सेकना है। तो बहुत ज़्यादा तेज़ आंच भी नहीं होनी चाहिए गैस फ्लेम की। ये देखिए, इनकी जो कुकिंग है वो अंदर तक अच्छे से हो जाए उसके लिए हम इनको ढक्कन से ढककर पकाएंगे और बीच बीच में ढक्कन हटाकर इसकी साइड को हम पलटते रहेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं कि एक तरफ से ये काफ़ी अच्छे से सीख चुके हैं। तो बस इनको पलटना है और सभी तरफ से अच्छे से सेकना है। और इस तरह से बनाने में जो तेल का कंट्रोल है वो हमारे हाथों में ही होता है। आप जितना चाहे उतना तेल यूज़ करते हुए इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आप चाहें तो इसे कम तेल में बनाने की जगह पर डीप फ्राई करके भी बना सकते हैं। तो हम क्या करेंगे कि इनकी जगह को बदलते रहेंगे ताकि हर एक बॉल को अच्छे से कुक कर पाए। तो यहाँ पर मैंने सेंटर वाली बॉल्स को साइड में कर लिया है और साइड वाली बॉल्स को सेंटर में कर लिया है, क्योंकि सेंटर में हीट ज़्यादा होती है। और आप इस बॉल को देखिए, ये हर तरफ से अच्छे से पक गई है, काफ़ी अच्छे से इस पर कलर आ चुका है। तो जो जो potato cheese balls अच्छे से सीख गई है उनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए आप, ये लगभग सब तरफ से अच्छे से पक गई है। और फिर हमारे इस गर्मा गर्म बिना तले Aaloo cheese balls के नाश्ते को सर्व करेंगे। इस तरह से ये हमारा बहुत ही Tasty चटपटा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार है खाने के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बना है। एक बॉल मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, एक तो इसका कलर बहुत अच्छा आया है, साथ ही जो धीमे धीमे से इसकी कुकिंग हुई है उससे इसके अंदर का चीज़ आप देखिए कितने अच्छे से मेल्ट हुआ है। आ गया ना आपके मुंह में भी पानी। तो आप भी इसे बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए, सबको ये बहुत पसंद आएंगे। और अगर आपको मेरी ये Recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरह की रेसिपीज़ मिलती रहे। और नए रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट Recipe के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this tasty चटपटा नाश्ता and thanks for watching Eat Yammiecious.